नमस्कार, आप देख रहे हैं Aarambh civil services academy Bhopal के द्वारा आयोजित इस ऑनलाइन प्रोग्राम को। दोस्तों, आज बड़ी दुखद खबर सामने आई है। कल तक तो हमें आशा थी कि हम रेसलिंग में सिल्वर या गोल्ड तो ले ही आएंगे, और जिस तरह का प्रदर्शन vinesh phogat ने कल किया था उसके आधार पर तो बिल्कुल कहा जा सकता था कि ये गोल्ड तो ले ही आएगी, डेफिनेटली गोल्ड लेने वाली थी। लेकिन सुबह सुबह जब मैच शुरू हुआ उससे पहले, चूंकि नियम है कि मैच शुरू होने से पहले ही वजन किया जाता है और कुछ ग्राम वजन की वजह से, सौ ग्राम वजन ज़्यादा होने की वजह से हमारी उन आशाओं पर पानी फिर गया। आज हम लोग बात करेंगे उसी डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में, क्यों हुआ, कैसे डिस्क्वालिफिकेशन हुआ। लेकिन डिस्क्वालिफिकेशन के लिए ये vinesh phogat उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन वक्त यह है कि देश पूरा vinesh phogat के साथ खड़ा होना चाहिए और हमारी उम्मीदों के से ज़्यादा उन्होंने प्रदर्शन किया था। तो हमारा आज का जो हेडलाइन है वो है Vinesh Phogat disqualified from the Paris Olympic two thousand twenty four. वैसे ही आठ सालों की मशक्कत के बाद बड़ी मुश्किल से वो, क्योंकि पिछली बार जब हुआ था तब वो डिस्क्वालीफाई हो गई थी चोट के चलते, बहुत गहरी चोट लगी थी जिसके चलते वो आगे नहीं बढ़ पाई थी। इस बार उन्होंने बहुत मेहनत की, लेकिन इस बार भी शायद किस्मत उनके साथ नहीं थी। वो कहते हैं ना, कभी कभार किसी के किस्मत में अगर कुछ लिखा ना हो, वो कितनी भी मेहनत कर ले, वो कई बार उससे छूट ही जाता है। शायद इस बार vinesh phogat की किस्मत में ये ना था। ये तो सब जानते हैं, ये तो उनकी अपोनेंट्स भी जानती थी, यू एस ए की सारा जो उनके खिलाफ खेलने वाली थी, ये तो उनको भी पता था कि जिस तरह का प्रदर्शन कल vinesh ने किया था उसको देखते हुए वो उसको हरा जरूर सकती थी, लेकिन किस्मत शायद अमेरिका की सारा के साथ थी और vinesh phogat सौ ग्राम ज्यादा वजन होने की वजह से डिस्क्वालीफाई कर गई। पचास किलो की कैटेगरी में खेलती। मैं आपको बता दूं कि vinesh phogat पहले पचपन किलोग्राम वर्ग में खेलती थी, उनका वास्तविक वजन उतना ही है, लेकिन इस बार vinesh ने अपना वजन घटा करके पचास किलोग्राम श्रेणी में खेलने का उन्होंने चुनौती स्वीकार किया और निर्णय लिया कि वो पचास में खेलेंगी। दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति एक्चुअल वजन जिसका जो भी चल रहा हो, पचपन चल रहा हो, तो अगर यदि वो पचास ग्राम किलोग्राम पर अगर अपने वजन को नियत रखे तो उसके लिए डाइटिंग जो है बड़ी स्ट्रिक्ट होती है। जो डाइटिशियन और जो हेल्थ स्पेशलिस्ट उनके साथ में होते हैं, बकायदा उनका ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। यहाँ भी उन्होंने प्रॉपर ध्यान रखा, लेकिन फिर भी वो कहते हैं ना कि जब किस्मत आपका साथ नहीं देती तब कई बार ऐसी चीजें हो जाती हैं। पूरे देश के लोगों को ये सौ ग्राम वजन दिखाई दे रहा है, सब लोग ये बोल रहे हैं कि सौ ग्राम वजन बढ़ा लिया, कम खा लेते, ये वो, बहुत सारे कमेंट जरूर लोगों ने मन ही मन किए होंगे, कुछ ले तो खुलेआम भी किए होंगे।
लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक रात पहले ही जब इसका इनका जब सूचना, जो भी इस सूचना के हवाले से ही बोल रहा हूँ, लगभग बावन किलो के आसपास वजन हो गया था। रात भर vinesh phogat मेहनत करती रही, साइकिलिंग करती रही, एक्सरसाइज करती रही अपने वजन को कम करने का, और फिर भी आखिरकार वो पचास किलो और सौ ग्राम रह गया। अगर उन्हें एक दो घंटा और समय दिया जाता तो शायद vinesh जो है अगर रिक्वेस्ट करती अथॉरिटी से तो शायद उन्हें अगर समय मिल जाता तो शायद ये सौ ग्राम भी वो कवर कर लेती। दोस्तों जहां दो किलो उन्होंने कवर किया था वहां सौ ग्राम बहुत बड़ी बात नहीं थी, लेकिन चूंकि रूल्स रूल्स होते हैं, आप जानते हैं नियमों के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता, इसलिए हम सबको इस बात को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि नियमों के चलते उन्हें बाहर किया गया, लेकिन इसके लिए जिम्मेदार वो नहीं है। दोस्तों जो लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं वो इस चीज को भली भांति समझ सकते हैं। बहुत सारे प्रश्न आपके दिमाग में होंगे, उनका जवाब मैं आपको दे दूंगा। इंडिया टुडे की जो लाइन हेडलाइन है वो है Paris Olympics, Vinesh Phogat disqualified, found overweight ahead of wrestling final. Final की रेसलिंग शुरू होने से पहले ही उनका वेट बढ़ गया था। Despite the best effort by the team through the night, she she weighted in a few grams over fifty gram. पूरी रात भर उन्होंने इस वेट को कम करने के लिए काफी अच्छा मशक्कत किया। ये नहीं है कि उसके लिए हम उनके डाइटिशियन को उसके लिए जो है ब्लेम कर सकते हैं, उन्होंने वाकई में बहुत अच्छा एफर्ट लगाया क्योंकि वजन बढ़ा हुआ था तो उसको कम करना था। कम करने के लिए उन्होंने काफी मशक्कत की, लेकिन कुछ ग्राम फिफ्टी मॉर्निंग तक नहीं कम हो पाया। No further comments will be made by the contingent at at this time. अभी फिलहाल कुछ कमेंट करना मुश्किल है। The India Indian team request you to respect the Vinesh Vinesh privacy. It would like to focus on the competition on hand. तो हमें फिलहाल टीम ये यही रिक्वेस्ट है, इंडिया टीम यही रिक्वेस्ट कर रही है कि इंडियंस लोग इसका रिस्पेक्ट करें, क्योंकि पिछले दिन उन्होंने क्या किया उसको याद कर ले। The earlier source said that the wrestlers was roughly hundred gram over the permissible limit which could lead to her qualification. तो ये कुछ सोर्स है जो बताते हैं। अगर हम बात करें उनके पिछले दिन के परफॉर्मेंस की, तो उसको देखकर तो कोई भी कह सकता है कि vinesh जिस फॉर्म में थी उसके हिसाब से तो गोल्ड आना तय था। अगर vinesh आज हार भी जाती तब भी उन्हें सिल्वर तो मिलता ही, लेकिन जिन जिन को उन्होंने हराया, एक साथ तीन तीन लोगों को उन्होंने हराया। उन्होंने पूर्व चैंपियन जापान की सुसाकी को हराया और ये महज पंद्रह सेकंड, पंद्रह से उन्नीस सेकंड का गेम था आखिरी बचा हुआ, जब vinesh phogat बिल्कुल हार ही चुकी थी और अंत में उन्होंने तीन पॉइंट किए थे। अगर ये आपने मैच देखा है तो आपको बड़ा ये इंटरेस्टिंग और बड़ा रोमांचक मैच लगा होगा। एक मैच उन्होंने जब खेला यूक्रेन की ओक्साना के साथ तो उनको भी सात पांच से हरा दिया। एक मैच जिसमें उन्होंने पाँच जीरो से हराया था क्यूबा की गुजमान लोपेस को भी हरा दिया था। एक दिन में ये तीन मैच हराने वाली Vinesh Phogat फाइनल में पहुंच गई थी, क्योंकि फाइनल में जाने की उनकी उम्मीदें इतनी खास बनी हुई नहीं थी। सारी उम्मीदों को दरकिनार करते हुए उन्होंने ये जगह बनाई थी, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था और किस्मत हमें कहीं और ले आई। आज उनका मैच यानी आ, उनका मैच बुधवार को यानी वेडनेसडे को आज होना था यू एस ए की सारा के साथ, और ये final match होने से पहले ये खबर आती है जो बड़ी दुखद थी। हालांकि जब उन्होंने एक साथ तीन मैच जीते तब राहुल गांधी ने ट्वीट किया था, जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, वो ट्वीट करते हैं कि एक ही दिन में दुनिया की तीन धुरंधर पहलवानों को हराने के बाद आज vinesh के साथ पूरा देश भावुक है। ये भावुक ये ये जो कमेंट है उनका, ये जीतने के बाद यानी कल एक दिन पहले करा गया था जब डिस्क्वालीफाई नहीं हुई थी उससे पहले, पूरा देश भावुक क्यों, पूरा देश उत्साहित होना चाहिए था। या राहुल गांधी की जो लाइनें हैं ये इस बात को संकेत करती हैं कि कुछ समय पहले ही Vinesh Phogat और उनके साथियों ने, साक्षी मलिक और भी लोग, बजरंग पूनिया और पहलवानों ने मिलकर के एक बीजेपी के किसी नेता के खिलाफ प्रोटेस्ट किया था। कुछ राजनीतिक कारणों की वजह से उनको और कुछ दुख झेलना पड़ा था, कुछ स्ट्रगल करना पड़ा था, यहाँ तक कि तो सड़कों पर उन्हें घसीटा भी गया था। सबके वीडियो और सब कुछ हमारे पास है, यानी आप सबने वो चीज़ देखी है, मीडिया ने उसको भर भर के दिखाया था। इसलिए शायद राहुल गांधी ने इस भा, इसको भावुक पल कहा। जिन्होंने जिन्होंने भी vinesh और उसके साथियों के संघर्ष को झुटलाया, उनकी नीयत और काबिलियत पर प्रश्न चिन्ह खड़े किए, आज उन सभी को जवाब मिल चुका है। ये बात वो एक दिन पहले ही कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जब वो स्ट्रगल कर रहे थे अपनी मांगों के लिए तब कोई नहीं देख रहा था। आज भारत की बहादुर बेटी के सामने सत्ता का वो पूरा तंत्र धराशायी पड़ा है जिसने उसे खून के आंसू रुलाए थे। और चैंपियंस की यही पहचान है, वो अपना जवाब मैदान से देते हैं। बहुत शुभकामनाएं vinesh, पेरिस में आपकी सफलता की गूंज दिल्ली तक साफ सुनाई देती है। लेकिन मुझे व्यक्तिगत तौर पर मेरा मानना ऐसा है कि ऐसे किसी भी मौके पर जब देश का कोई भी बेटा या बेटी देश के लिए Olympics में मेडल ला रहा है तो केवल आप उनके शुभकामनाएं दें तो ज़्यादा अच्छा है। अपने राजनीतिक तरह के कमेंट भी करना सही नहीं होगा, क्योंकि अभी हमें उनके साथ रहना है, न कि इन चीज़ों को जो पुरानी हो चुकी है बार बार दोहराना है। मोदी साहब जब डिस्क्वालीफाई हुए उसके बाद भारत के प्रधानमंत्री साहब भी अपना कमेंट पास करते हैं। वो बोलते हैं कि Vinesh, you are the champions among the champions, you are India's pride and as inspire inspirations for each and every Indians. Today's setback hurts. आज जो हुआ वो काफी दुखदाई था। I wish word could express the sense of despair that I am experiencing. हो सकता है कि मैं वो शब्द बोल दूं जिससे कि जो मैं फील कर रहा हूँ ये शब्दों में बयां कर पाना तो मुश्किल है। At the same time I know that your optimise resilience, it has always been your nature.
nature to take challenge head on. ये आपका देखिए, आपने ऐसी ऐसी सिचुएशन से जूझ लिए हैं, तो ये सिचुएशन भी आप इसको भी एक्सेप्ट कर लेंगे, क्योंकि जो भी हुआ वो हो चुका है, अब आगे बढ़ना चाहिए। तो come back stronger, we all are rooting for you, हम सब आपके साथ में हैं। तो आप इस चैलेंज को समझे, ये जो भी समस्या है, जो भी सिचुएशन खड़ी हुई है, ये सब पूरा देश आपके सामने है। तो दोस्तों ये थी कहानी। और फाइनली उन्होंने इतनी जीत के बाद भी एक ही दिन में तीन दिन पहलवानों के साथ उन्होंने रेसलिंग ली, लेकिन उसके बाद उनका वजन बढ़ गया रात में। और जब रात में जब तो क्योंकि डाइटिशियन इस बात का ध्यान जरूर रखता होगा, इस बात से हम बिल्कुल दरकिनार नहीं कर सकते कि उन्होंने इस बात को ध्यान नहीं दिया। पूरी रात उन्होंने एफर्ट लगाया, सोर्स की माने तो उसके बाद भी सौ ग्राम नहीं कम कर पाए, शायद उनके किस्मत में ही लिखा होगा। तो हम सभी लोगों को फिलहाल vinesh phogat के साथ मिलकर के काम करना चाहिए। जो लोग सोच रहे हैं कि अब क्या होगा, क्या सिल्वर मिलेगा, तो फिलहाल जब डिस्क्वालिफिकेशन हो जाता है तो किसी तरह का कोई मेडल इनको नहीं मिलेगा। अब क्या होगा वो रिजल्ट आपको दिखाएगा। जो फाइनल में पहुंची है सारा, उनको गोल्ड मेडल मिलेगा, और शायद सिल्वर किसी को मिले या ना मिले, मिले तो फिर उसके लिए जो सेकंड वाली होंगी शायद उनको मिले। फिलहाल इनके हाथ में कोई कोई उम्मीद नहीं, लेकिन हमें गोल्ड या सिल्वर से फिलहाल कोई मतलब नहीं है। फिलहाल हमें मतलब है कि हमारे देश की बेटी किस तरह से लड़ी और उन्हें दिखा दिया। देखिए जो जज्बा उन्हें दिखाना था वो दिखा चुकी और वो लोहा मनवा चुकी पूरी दुनिया को। तो हम vinesh के साथ में हैं, गोल्ड या सिल्वर कोई मायने फिलहाल नहीं रखता इनके लिए। अब नहीं हुआ तो क्या हुआ, अगली बार फिर प्रयास करेंगे। इसी के साथ मैं अपना आज का सूचना समाप्त करता हूं। मिलते हैं दोबारा से नई सूचना के साथ। Thank you so much.